दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite English learning channel scholar English पर। मेरा नाम है Dipika Kumavat और मैं इस चैनल पर वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए english सब्जेक्ट टीच करती हूँ। तो बेसिकली आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं the Hindu editorial का vocab एनालिसिस। आशा करती हूँ कि आप इन सेशंस के साथ रेगुलरली जुड़ रहे हैं और इनका बेनिफिट भी उठा रहे हैं, क्योंकि इन सेशंस का मकसद है आपकी vocab पावर को और ज़्यादा इन्हेंस करना। और ये जो vocab सेशंस है ये बैंक, एसएससी, रेलवे, यूपीएससी या फिर किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए इक्वली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए और ज़्यादा देर ना करते हुए बढ़ते हैं हमारे vocab शो की तरफ और जानेंगे कि आज का हमारा सबसे पहला वर्ड कौन सा है। तो हमारा सबसे पहला वर्ड है राइल। राइल का मतलब होता है चिढ़ जाना, किसी को परेशान करना या फिर चिढ़ाना, उसे हम कहेंगे राइल। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है, यानी कि क्रिया है। सिनोनिम इसका होता है इरिटेट या फिर अनॉय, यानी कि परेशान करना, चिढ़ाना। For example, leaving dirty dishes in the sink overnight riles my roommate, यानी कि रात भर सिंक के अंदर झूठे बर्तन रखने से जो है वो मेरा रूममेट बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, वो बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है, चिढ़ जाता है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो राइल इस वर्ड का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then हम इसी के साथ आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो हमारा नेक्स्ट वर्ड है बैंकिंग ऑन। बैंकिंग ऑन का मतलब होता है निर्भर करना किसी चीज़ पर, अपनी उम्मीदें या फिर भरोसा रख देना, यानी कि भरोसा करना किसी चीज़ पर, उम्मीदें जताना या फिर किसी चीज़ पर टोटली डिपेंड हो जाना, उसे कहा जाता है बैंकिंग ऑन। और ये एक फ्रेजल वर्ब है। सिनोनिम इसका होता है रिलाय ऑन, यानी कि डिपेंड करना, किसी चीज़ पर निर्भर हो जाना। एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है, Nidhi was banking on her years of experience and skills, यानी कि निधि अपने सालों के एक्सपीरियंस और, अ, कौशल यानी कि स्किल पर निर्भर करती थी, यानी कि उस पर डिपेंड करती थी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो बैंकिंग ऑन इस फ्रेजल वर्ब का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। Then इसी के साथ आगे चलेंगे और देखेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है बाइटिंग। बाइटिंग का मतलब होता है कठोर या फिर सख्त, और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है सीवर या फिर स्ट्रिंजेंट, यानी कि कठोर या फिर सख्त या फिर तीव्र, ओके, उसे कहा जाता है सीवर या फिर स्ट्रिंजेंट। अब एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है the biting restriction are imposed on various sectors, यानी कि कई क्षेत्रों पर कठोर प्रतिबंध लगाए गए। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो बाइटिंग इस एडजेक्टिव का अलग-अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। तो चलिए इसी के साथ आगे जाते हैं हमारे नेक्स्ट वर्ड की ओर।
तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है threw his weight behind. Threw his weight behind का मतलब होता है अपना प्रभाव डालना, प्रभाव या फिर शक्ति का प्रयोग करना, उसे कहा जाता है थ्रू हिज वेट बिहाइंड। और ये एक ईडियम है। सिनोनिम इसका होता है इन्फ्लुएंस, यानी कि प्रभाव या फिर किसी को प्रभावित करने की कोशिश करना। For example, the CEO threw his weight behind to strengthen the new marketing strategy, यानी कि सीईओ ने नई मार्केटिंग स्ट्रैटेजी को मजबूत करने के लिए अपना प्रभाव डाला। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो थ्रू हिज वेट बिहाइंड इस ईडियम का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ आगे बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानते हैं कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है। देन इसके बाद हमारा अगला वर्ड है शेक अप। शेक अप का मतलब होता है परिवर्तन करना या फिर बदलाव करना किसी चीज़ में, उसे हम कहेंगे शेक अप। और ये एक फ्रेजल वर्ब है। सिनोनिम इसका होता है रिफॉर्म या फिर चेंज, यानी किसी चीज़ में जो है वो बदलाव लाना, परिवर्तन करना। For example, the management decided to shake up its marketing team, यानी कि मैनेजमेंट ने अपनी मार्केटिंग टीम में बदलाव करने का फैसला किया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो शेक अप इस फ्रेजल वर्ब का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है टेक्नोक्रेट। टेक्नोक्रेट का मतलब होता है तकनीकवादी, कोई इंजीनियर, साइंटिस्ट या फिर एक्सपर्ट, स्पेशलिस्ट जिनको टेक्निकल नॉलेज हो और साथ ही साथ उनके पास पॉलिटिकल पावर भी हो, उसे कहा जाता है टेक्नोक्रेट। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है। सिनोनिम इसका होता है एक्सपर्ट या फिर specialist. For example, the new health minister is a technocrat with years of experience, यानी कि जो नए हेल्थ मिनिस्टर है वो एक टेक्नोक्रेट है, यानी कि और उनको सालों का एक्सपीरियंस है, यानी कि उनके पास टेक्निकल नॉलेज भी है प्लस उनके पास पॉलिटिकल पावर भी है, इसलिए वो टेक्नोक्रेट है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो टेक्नोक्रेट इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा अगला वर्ड कौन सा है। तो इसके बाद हमारा अगला वर्ड है रिप्रेसिव। रिप्रेसिव का मतलब होता है दमनकारी, यानी कि राजनीतिक या फिर सामाजिक स्वतंत्रता को बाधित करना, रोक देना, उसमें बाधा डालना, उसे कहा जाता है रिप्रेसिव। और ये हमारे पास पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है ऑपरेसिव। ऑपरेसिव का मतलब भी होता है दमनकारी, यानी कि राजनीतिक या फिर सामाजिक स्वतंत्रता को बाधित करना, उसमें बाधा लाना। अब एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है the repressive regime suppress opposing opinions within the nation, यानी कि दमनकारी शासन ने राष्ट्र के भीतर विरोधी विचारों का दमन किया, यानी कि उनको दबा दिया, उनको बाधित कर दिया, रोक दिया। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो रिप्रेसिव इस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ आगे जाएंगे हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा नेक्स्ट वर्ड कौन सा है।
तो हमारा अगला वर्ड है flatter to deceive. Flatter to deceive का मतलब होता है गुमराह करना, निराश करना, और ये एक फ्रेज़ है। सिनोनिम इसका होता है मिसलीड या फिर डिसअपॉइंट, यानी कि निराश करना, गुमराह करना। एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। एग्जाम्पल इसका है the success of the business flatter to deceive, यानी कि व्यवसाय की सफलता में धोखा देने के लिए लोग चापलूसी की करते हैं। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो फ्लैटर टू डिसीव इस फ्रेज़ का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर पाएंगे। देन इसके बाद हमारा अगला वर्ड है सिजल। सिजल का मतलब होता है अत्यधिक गर्म या फिर तीव्र, यानी कि बहुत ज़्यादा गर्मी होना, कोई चीज़ बहुत ज़्यादा ही गर्म होना, उसे कहा जाता है, उसके लिए यूज़ किया जाता है वर्ड सिजल। और ये एक एडजेक्टिव है, यानी कि विशेषण है। सिनोनिम इसका होता है बर्निंग या फिर स्कॉर्चिंग। स्कॉर्चिंग का मतलब होता है तपतपाती गर्मी और बर्निंग का मतलब होता है झुलसा देने वाला, यानी कि बहुत ज़्यादा गर्म होना। For example, the sizzling sun beat down relentlessly, यानी कि चिलचिलाती धूप लगातार बरस रही थी। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो सिजल इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। देन इसी के साथ हम आगे चलेंगे आज के हमारे लास्ट वर्ड की तरफ और जानेंगे कि हमारा लास्ट वर्ड कौन सा है। तो हमारा वर्ड है स्टिपर। स्टिपर का मतलब होता है अत्याधिक या फिर तीव्र, किसी चीज़ के साइज़ या फिर अमाउंट में जो है वो बढ़ोतरी होना, उसे कहा जाता है स्टिपर। सिनोनिम इसका होता है हायर, यानी कि बड़ा, यानी कि किसी चीज़ में बढ़ोतरी होना, बढ़ना। For example, the price of toys become steeper as Christmas approach, यानी कि क्रिसमस के करीब आते ही खिलौनों की कीमत बढ़ जाती है। इस कॉन्टेक्स्ट में हम जो है वो स्टिपर इस वर्ड का अलग अलग सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. और अगर आपने इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप यहाँ पर क्लिक करके वो पहले वाला वीडियो भी देख सकते हैं। Till then keep learning. Thank you.